सो welcome है आपका एक और वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं meta ozone के बारे में। इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, इसके बारे में हमने बात करी थी और बहुत सारे कमेंट्स आए हुए हैं, तो इसे थोड़ा सा हम बाद में देखते हैं। तो सबसे पहले इसका जो प्राइस है वो देखते हैं। तो कॉइन मार्केट कैप पे अगर आप इसे देखोगे तो यहाँ पे तो ozone मेटावर्स है जो कि meta ozone नहीं है। अगर हम यहाँ पे सर्च भी करते हैं तो कुछ खास नहीं आएगा because ये यहाँ पे लिस्टेड ही नहीं है। और अगर हम कॉइन गेको पे भी देखें तो यहाँ पे भी ये जो है लिस्टेड नहीं है। आप खुद भी जाके इसे चेक कर सकते हो। तो इसका जो अगर आप प्राइस देखना चाहोगे तो इनकी वेबसाइट पे ही देखने को मिलेगा, कहीं और आप नहीं देख सकते। और यहाँ पे इनिशियल सप्लाई में यहाँ पे पचास हजार टोकन होने वाले थे, लेकिन अभी यहाँ पे जो करंट सप्लाई है यहाँ पे बाईस हजार चार सौ आठ ही टोकन है, जो कि इसकी इनिशियल सप्लाई से भी आधी है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे इसके जो माइनर्स हैं, तो ये जो माइनर का एड्रेस अगर आप चेक करते हो तो यहाँ पे इनके वॉलेट में कुछ भी नहीं है। कहने का मतलब ये है तो ये जो माइनिंग हो रही है ये किस तरीके से हो रही है इसका कोई सेंस नहीं बनता। और अगर कोई यहाँ पे स्टिकिंग करके माइनिंग कर रहा है तो उसका एड्रेस यहाँ पे क्यों नहीं शो हो रहा है। तो कई सारे क्वेश्चंस हैं और उसका जवाब मिलना थोड़ा सा भी मुश्किल है। बाकी यहाँ पे ट्रांजेक्शन वगैरह ऐसे दिख तो रहा है कि हाँ कुछ ना कुछ तो हो रहा है। और अब बात करते हैं मेटा गेम की, तो यहाँ पे जो इसके गेम है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है इसके बारे में कुछ नहीं पता है, because इसकी वेबसाइट पे सब चीज यहाँ पे कमिंग सून ही दिखा रहा है। तो अपनी वेबसाइट पे अगर कुछ अपडेट करेंगे नहीं तो कैसे पता लगेगा कि क्या हो रहा है। और इनकी जो ये ऐप है इसको मैंने डाउनलोड करके लॉगिन करने की कोशिश करी जो कि नहीं हुआ, तो पता नहीं ये ऐप सही से काम करती भी है या नहीं करती है, तो वो भी यहाँ पे नहीं पता लग रहा है। और साथ में यहाँ पे जो मेटा एनएफटी है तो ये कहाँ जा रहा है, कहीं नहीं जा रहा, because ये यहीं पे घूम रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि इन्होंने ऐसी वेबसाइट बनाई है जो कि किसी काम की नहीं है और ना ही यहाँ पे कोई अपडेट वगैरह हो रहा है। तो यहाँ पे जो है अपने प्रोजेक्ट को यहाँ पे मेंशन किया हुआ है और एक ozone chain डाला हुआ है, बिटमार्ट डाला हुआ है, मेटा गेम और लाइक वॉलेट। तो बिटमार्ट तो देखो इनसे अलग है, वो खुद का एक एक्सचेंज चलाती है, तो हो सकता है वहाँ पे लिस्टेड वगैरह करवाने वाले होंगे, लेकिन ये इनके जो प्रोजेक्ट है ये नहीं है। और मेटा गेम का हालात तो आपने देख ही लिया कि क्या चल रहा है। और जो लाइक वॉलेट है इसको भी अगर आप देखोगे तो इनका ये जो लाइक वॉलेट की वेबसाइट है इन्होंने कॉपी की है इस वेबसाइट से। अब ये जो वेबसाइट है ये ओरिजिनल वेबसाइट है, ये काफी पहले से है और ये जो है रिसेंटली आई है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कोई भी देख के बता सकता है कि कौन सा जेन्युइन है कौन सा नहीं है, क्योंकि सब चीजें यहाँ पे हिली पड़ी हैं। इसका जो लोगो है वो ये स्ट्रेच्ड है। अभी यहाँ पे इन्होंने प्रॉपर तरीके से इसके जो डाउनलोड बटन वगैरह है बनाए हुए हैं, इसका डाउनलोड बटन देखो किस तरीके से है। और जो सारे थंबनेल्स वगैरह हैं, जो भी स्क्रीनशॉट्स वगैरह हैं, ये इस वेबसाइट से कॉपी की हुई है। मतलब कि इस वेबसाइट को इन्होंने कंट्रोल सेव किया और उसके बाद यहाँ पे अपलोड कर दिया थोड़ा बहुत चेंज करके। तो किसी भी जेन्युइन प्रोजेक्ट में आपको ये चीज देखने को नहीं मिलेगी कभी भी, because दूसरे की चीज कॉपी करके अपनी वेबसाइट पे लगाना कोई सेंस नहीं बनाता है। यहाँ पे अगर ये जो meta ozone चलाने वाले लोग हैं ये इतने कैपेबल हैं ये कि खुद का ये ब्लॉकचेन बना सकते हैं, खुद की वेबसाइट बना सकते हैं, तो क्यों ये दूसरे की वेबसाइट या दूसरे के प्रोडक्ट को कॉपी करके खुद के नाम से चेंज करके पब्लिश कर रहे हैं। तो ये काफी सेंसलेस चीजें हैं। अगर आप लोग को अभी भी समझ में नहीं आया क्या हुआ है यहाँ पे, तो भगवान भरोसे है आपका सब कुछ। और जो लोग यहाँ पे काफी चौड़ चौड़ के कहते हैं कि भैया ये जेन्युइन है तो नहीं है आपका meta ozone कोई जेन्युइन प्रोडक्ट। आप थोड़ा सा कमेंट्स देख लेते हैं कि क्या कहते हैं, तो कहते हैं खाली फोकट बकवास। देखो अगर आपको नॉलेज नहीं है कोई चीज़ के बारे में, अगर मैं आपको बताता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो बकवास है। आप थोड़ा सा देखो, रिसर्च करो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो भगवान आपको थोड़ी सी बुद्धि दे ताकि आप इस चीज़ को समझ पाओ। और कुछ लोग कहते हैं फ्रॉड है, तो भाई जो तुम्हारा मल्टी लेवल वाला ये जो कॉइन चल रहा है इससे बड़ा फ्रॉड क्या होगा। मैं तो इस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि देखो इस तरीके से यहाँ पे स्कैम हो रहा है या इस तरीके से फ्रॉड हो रहा है, तो आपको समझना जरूरी है। और कुछ लोगों को यहाँ पे जो बात है समझ आ गई है तो वो लोग यहाँ पे इस चीज़ को क्वेश्चन करते हैं कि तीन सौ पैंसठ दिन में तीन गुना पैसा कैसे दे रही है, कमाई कहाँ से हो रही है। तो ये बताओ ना पहले, ये जो जेन्युइन सवाल है यहाँ पे, इस चीज़ का आंसर जो है ये meta ozone वाले नहीं दे सकते हैं, because इनका जो प्रोडक्ट है वो ऐसा है कि एक दूसरे को फंसाओ, अगर वो फंस गया तो वहां से आपको कमीशन मिलेगा और जितना फंसाते रहोगे उतना आपको कमीशन मिलता रहेगा। और यहाँ पे ये जो कहते हैं कि प्रूफ दिखाओ, तो देखो प्रूफ तुम्हारे सामने है। इसकी जो वेबसाइट है, जब ये जेन्युइन वेबसाइट ही नहीं अपनी बना सकते तो बाकी तो बात ही अलग है। बाकी जो लोग यहाँ पैसा लगाए हैं, अंधभक्त हो रखे हैं, उनको तो भाई बहुत अच्छा लग रहा है meta ozone meta ozone. पर जो लोग समझदार हैं वो लोग समझते हैं कि किस तरीके से चीजें हैं। बाकी यहाँ पे सर्टिक पे कहते हैं कि ऑडिट किया है तो चेक कीजिए। देखो मैंने सर्टिक के ऊपर यहाँ पे चेक किया, लेकिन यहाँ पे meta ozone जो है नहीं आता है। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ डायरेक्ट। तो meta ozone यहाँ पे कुछ नहीं है, ना ही यहाँ पे स्पेस लगा के आपको कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा। और ये सब जो मिल रहा है ये सब अलग चीजें हैं। और अगर मान लो अगर सेट्रिक यहाँ पे वेरीफाई कर भी देता है कि ये जो प्रोजेक्ट है ये जेन्युइन है, अच्छा है, तो भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर यहाँ पे आप यहाँ पे एस टी टोकन का अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इन्होंने 58 स्कोर दिया है, पहले यहाँ पे ज़्यादा स्कोर था। और इसका जो प्राइस है यहाँ पे देखो कितना कम हो चुका है। मेरे चैनल पे अगर आप जाओगे आपको सब पता लग जाएगा कि इसका प्राइस कभी तीन डॉलर के आसपास था और अभी इसके जो हालात हैं ये बहुत बुरे हो रखे हैं। तो इससे कोई ये वेरीफाई नहीं करता है सेट्रिक की ये चीज़ स्कैम है या नहीं है। जो सेटिक है बस ये चीज़ देखता है कि आपका जो कोड है वो सिक्योर है या नहीं है, और कुछ भी नहीं, कुछ और यहाँ पे नहीं बताता है। तो इस चीज़ पे भरोसा करना मेरे हिसाब से तो सही नहीं है। और यहाँ पे कहता है कि भाई मैं ozone के बारे में कुछ नहीं जानता, तो देखो भाई आप जिस चीज़ में, जिस प्रोजेक्ट में आप पैसा लगा रहे हो आपको उसके बारे में प्रॉपर नॉलेज नहीं है, क्योंकि जो मल्टी लेवल का ये जो प्रोजेक्ट है इसको समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे जो पैसा है बस वही हेर फेर होता है। जो नेटवर्क मार्केटिंग वाले जो प्रोजेक्ट होते हैं इसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता है, यहाँ पे बस दूसरे को फंसाना है और पैसा कमाना है, वो सिस्टम है। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा यहाँ पे कुछ और है तो वो गलत फहमी है। और यहाँ पे बहुत सारे ऐसे जो है कमेंट आ रहे हैं कि मैं एक साल हो गया, तो भाई थोड़ा टाइम और रुक जाओ, धीरे धीरे आपको पता लग जाएगा कि क्या हो रहा है। Because अगर एक साल हो चुका है तो आपका ये जो प्रोजेक्ट है ये कॉइन मार्केट कैप पे क्यों नहीं है, कहीं और इसकी बात क्यों नहीं हो रही है, सिर्फ आपकी कम्युनिटी में यहाँ पे जो है बात कर रहे हैं और इसके अलावा कोई दूसरा नहीं जानता है। आप यूट्यूब पे सर्च करते हो कुछ नहीं आता है, गूगल पे सर्च करते हो कुछ नहीं आता है। तो भाई एक डेढ़ साल में इतना तो कम से कम स्टैब्लिश होना चाहिए किसी प्रोजेक्ट को कि उसके बारे में कुछ अच्छी खासी रिसर्च यहाँ पे की जाए। लेकिन आपका जो प्रोजेक्ट है वो क्या कर रहा है, दूसरे की वेबसाइट कॉपी करके अपनी वेबसाइट बना रहा है। तो देखो क्या है क्या नहीं है। तो जो लोगों को अभी यहाँ पे लग रहा है कि ये जो प्रोजेक्ट बढ़िया है तो देखो मेरे हिसाब से बढ़िया नहीं है, बाकी आपको जो ठीक लगता है आप समझो। मैंने जो चीज़ें थी, जो सवाल थे आपको यहाँ पे दे दिए हैं, अपने सीनियर से पूछो कि क्या है कैसे है, वो आपको जवाब देंगे, तभी आपको चीज़ें क्लियर होगी। अगर नहीं पता होगा तो वो घुमा फिरा के कुछ भी बोल देंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कोई सवाल है तो नीचे कॉमेंट कर दो। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।